मेरी वाइफ को honor 200 Pro का कैमरा इतना अच्छा लगा, उसने यार इस डिवाइस को अपना प्राइमरी वाला फोन बना लिया है। घर वाली को मना करना असंभव वाली बात है, लेकिन इस फोन का यंगर जो ब्रदर है honor 200, यहां पर भी आपको यार विशेष शक्तियां मिल जाती है। इकतीस हजार रुपए के आसपास ये फोन आज के रेट में बिक रहा है, लेकिन ऑफर आएगा पक्का यार तीस हजार रुपए के अंदर ये फोन आपको मिल सकता है। एक और फोन तीस हजार रुपए के अंदर आज की डेट में मिल रहा है, जो है OnePlus Nord 4। आज हम यार इन दोनों फोन को कंपेयर करते हैं और ये पता लगाते हैं कौन सा वो जनता को बाय करना चाहिए। बस यार एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल में पहली बार पधारे हैं, सब्सक्राइब तो आपने पक्का कर ही लिया होगा। देखिए जो ऑनर का 200 है, यहां पर एक सिम कार्ड डाल सकते हैं, दूसरा ई सिम कार्ड सपोर्ट करता है, लेकिन OnePlus के फोन में दो फिजिकल वाले सिम कार्ड बिंदास आप डाल पाएंगे। दोनों ही फोनों में डिस्प्ले में कौन सी प्रोटेक्शन मिल रही है ये तो एक राज का विषय है, क्योंकि बताया नहीं गया है। कोई भी हेडफोन वाला जैक भी आपको दोनों ही फोनों में नहीं मिलता है। बॉक्स के अंदर चार्जर को हटा दिया गया है ऑनर के 200 से। हैप्टिक फीडबैक आपको ज्यादा पसंद आने वाला है OnePlus Nord 4 का, वो भी ओ हैप्टिक की बदौलत। दोनों ही फोनों में यार बतियाने में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। 4G plus का सपोर्ट मिल जाता है, बहुत सारे 5G वाले बैंड भी आपको मिल रहे हैं। गूगल वाला डायलर अभी OnePlus के Nord 4 में है, लेकिन आप इसे हटा सकते हैं, ओ डायलर आपको पक्का डाउनलोड करना पड़ेगा। जो ऑनर का डायलर है ना, यहां पर आप कॉल रिकॉर्ड नहीं कर सकते, लेकिन ये गूगल वाला डायलर नहीं है। अब बात करते हैं सुंदरता की, मतलब बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन की। आपको चाहिए तीस हजार रुपए के अंदर मेटल वाली बॉडी। मेरे हिसाब से जो OnePlus का Nord 4 है ये आपको पक्का पसंद आने वाला है। फोन का जो वजन है ये है one double nine point five gram, बहुत ही भारी वाला फोन नहीं है। बैटरी भी छोटी नहीं करी गई है, हाथ में लेने में आपको काफी प्रीमियम फील होगा। कैमरे का जो डिजाइन है ये भी थोड़ा अलग सा है, साइड में अलर्ट स्लाइडर भी यार इस फोन में दिया गया है। आगे की तरफ जो डिस्प्ले है ये है 1.5K का 120 हर्ट्ज एमोलेड वाला। डिस्प्ले में कोई भी कमी नहीं है, लेकिन आपको चाहिए का डिस्प्ले, साथ में फोन हल्का हो तो आपके पास है ऑनर का 200 कर वाला 120 हर्ट्ज का 1.5K वाला डिस्प्ले मिल रहा है। डिस्प्ले यार देखने में ये भी काफी ब्राइट है। यहां पर भी जो कैमरे का डिजाइन है वो थोड़ा सा अलग है, लेकिन पीछे की तरफ आपको ग्लास्टिक वाला ही मटेरियल मिल रहा है। फोन का जो वजन है वो है 187 ग्राम। बैक में हल्का सा कर्व है। जो ऑनर वाले ना ये आपको देते हैं 4000 निट्स की पीक ब्राइटनेस, और जो OnePlus का Nord 4 है यहां पर आपको 2150 निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है, लेकिन आउटडोर में दोनों फोन काफी अच्छे से आप देख सकते हैं। तनिक से या ज्यादा आपको कमाल का दिखने वाला है ऑनर का 200 और आई प्रोटेक्शन वाली डिस्प्ले दोनों ही है। यदि आपको थोड़ा सा वार्म टोन वाली डिस्प्ले चाहिए तो भैया वो भी आपको विकल्प मिल रहा है। HDR का प्रॉपर सपोर्ट आपको दोनों ही फोनों में मिल जाता है, लेकिन YouTube में जब आप हाई सेटिंग में HDR वाले वीडियो ऑनर में प्ले करेंगे ना, थोड़ा सा यार लैग कर रहा है, लेकिन ये सॉफ्टवेयर अपडेट के बाद फिक्स हो सकता है, बट डिस्प्ले काफी ब्राइट है, काफी अच्छी वाली है। दोनों ही फोनों में कोई भी आप वीडियो देखेंगे आपको जरा सा भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। एचडीआर या नेटफ्लिक्स में भी काम कर रहा है, ये तो बहुत ही अच्छी बात है, बेजस ना के बराबर है। यदि आपको चाहिए कर्व वाला डिस्प्ले, हल्का फोन, तो आपके पास है ऑनर का 200। यदि आपको पीछे की तरफ यार मेटल वाला फोन लेना है तो भाई आप जा सकते हैं OnePlus Nord 4 की तरफ। जो OnePlus का Nord 4 है, यहां पर स्नैपड्रैगन का 7 प्लस जेन 3 वाला आपको प्रोसेसर मिल रहा है, और जो ऑनर का 200 है यहां पर उपयोग किया गया है 7 जेन 3। भाई टोटल टेस्ट आपके सामने है, ग्राफ मैक्सिमम टाइम ग्रीन ही रहता है। बेंचमार्क स्कोर में जो फोन आगे जा रहा है वो है OnePlus का Nord 4। दोनों ही फोनों में UFS 3.1 का स्टोरेज टाइप प्रदान किया जा रहा है। यदि आप जाते हैं हाई वेरिएंट की तरफ OnePlus में, यहां पर 4.1 वाला स्टोरेज टाइप आपको मिल जाता है, लेकिन कोई भी मेमोरी कार्ड आप किसी में नहीं डाल सकते। यदि आपको ज्यादा स्टोरेज लेना है तो आपको ज्यादा रुपया भी डालना पड़ेगा। बट कमाल की ये बात है, OnePlus Nord 4 में आप 90 FPS पे BGMI का आनंद उठा सकते हैं। गेम खेलते टाइम कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। और जो Honor का 200 है, यहां पर आपको एक्सट्रीम वाली सेटिंग अनलॉक मिलती है। कुल मिला के दोनों ही फोनों में जो प्रोसेसर मिल रहा है वो स्टेबल है, सही है। यदि आपको गेम ज्यादा खेलने हैं तो आपके पास है OnePlus Nord 4। दोनों ही फोन 2024 में लॉन्च हुए हैं, इसीलिए एंड्रॉइड 14 का उपयोग किया गया है। लेकिन यार आपको थोड़े से ब्लोटवेयर मिल रहे हैं, मतलब आपको मेहनत करनी पड़ेगी डिलीट करने के लिए। लेकिन एनएफसी का सपोर्ट मिल जाता है। एफएम रेडियो आज की डेट में हर एक फोन में होना चाहिए, लेकिन ऐसा होता नहीं है। आईआर ब्लास्टर भी यार दोनों ही डिवाइस में प्रोवाइड किया जा रहा है। आपको चाहिए लंबे समय तक सॉफ्टवेयर का अपडेट, तो भाई आपके पास है OnePlus का Nord 4। यहां पर 4 एंड्रॉइड के वर्जन आपको मिलेंगे, मतलब 18 तक फोन चला जाएगा, 6 साल का सिक्योरिटी पैच। और जो OnePlus वाले ना, ये अपडेट में भी यार किसी से सुस्त नहीं है, ऑलवेज यार अपडेट आता रहता है। बहुत सारे कमाल कमाल के फीचर मिल जाते हैं। और जो Honor का 200 है, यहां पर आपको 2 एंड्रॉइड के वर्जन मिलेंगे, 3 साल का सिक्योरिटी पैच। अभी मैंने जितना Honor 200 के सॉफ्टवेयर को उपयोग किया, बहुत बड़ी वाली प्रॉब्लम मुझे देखने को नहीं मिली है। काश यार ट्विन ऐप्स में बहुत सारी एप्लीकेशन को हम डबल बना सकते, मजा आ जाता ऑनर के 200 में। और भी बहुत ही यार अच्छे अच्छे फीचर मिल जाते हैं। OnePlus वालों ने आपको 5500 mAh की बैटरी दी है। यार वेट मैनेजमेंट काफी कमाल का है। बैटरी यार 1 से 1.5 दिन बिंदास चल जाएगी, चाहे आप हैवी वाले यूजर हो चाहे आप मॉडरेट हो, आपको बैटरी में मेरे हिसाब से OnePlus के इस फोन में कभी भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है।
बॉक्स के अंदर जो चार्जर है वो है 100 वॉट का, आधे घंटे में फोन फुल टू चार्ज हो जाएगा। और जो ऑनर का 200 है, यहां पर आपको यार 5200 एमएच की बैटरी मिलती है। इस फोन का जो वजन है ये भी बहुत ज्यादा नहीं है। उसके पीछे जो सबसे बड़ा वाला रीजन है वो है सिलिकॉन कार्बन बैटरी। मेरे हिसाब से इंडिया का पहला ऐसा फोन है जो इस बैटरी के साथ आ रहा है। बैटरी बैकअप में यहां पर भी यार आपको कोई भी इशू नहीं होने वाला है, आराम से पूरा का पूरा दिन निकल जाएगा। लेकिन बॉक्स के अंदर चार्जर होता और ज्यादा मजा आ जाता। दोनों ही फोनों में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट का उपयोग किया गया है, बहुत ही जल्दी से फोन अनलॉक भी होता है, यहां पर भी इशू नहीं है। अब बात कैमरे की, ऑनर का जो 200 है, यहां पर आपको पीछे की तरफ 50 मेगापिक्सल का मेन सेंसर मिलता है, दूसरा भी है 50 मेगापिक्सल का। लेकिन अच्छी बात यह है, यह है टेलीफोटो लेंस, जहां से आप यार मैक्रो वाली फोटो भी क्लिक कर सकते हैं। 12 मेगापिक्सल का यार आपको अल्ट्रा वाइड वाला सेंसर मिल जाता है। आगे की तरफ 50 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। और जो वन प्लस का नॉर्ड 4 है, यहां पर पीछे की तरफ 50 प्लस 8 मेगापिक्सल का सेंसर है। और जो सेल्फी कैमरा है यह है 16 मेगापिक्सल वाला। देखिए, जिनको 4K वाले वीडियो रिकॉर्ड करना है तब तो भैया आपको किसी भी फोन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। वीडियो काफी शार्प है, काफी अच्छे वाले कलर निकाल के दे देता है। OIS की बदौलत यार वीडियो काफी स्टेबल भी है। लेकिन ऑनर के फोन से यार आप अल्ट्रा वाइड वाले भी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। थोड़ा सा यार ये प्लस वाली चीज हो जाती है। ऑनर आपको फ्रंट में भी 4K वाले वीडियो रिकॉर्ड करने का विकल्प दे जाता है। सेल्फी कैमरे में आपको ज्यादा चमका दिया जाता है ऑनर के 200 से। टेलीफोटो लेंस की बदौलत ऑनर के 200 में आप 2.5x तक की फोटो क्लिक कर सकते हैं। और जो वन प्लस का नॉर्ड 4 है, यहां पर आपको विकल्प मिलता है 2x वाला भी। पोर्ट्रेट में भी यार यही वाला ऑप्शन है। जिनको वीडियो रिकॉर्ड करना है 3x तक के, तो भैया आपके पास है ऑनर का 200। जो वन प्लस का नॉर्ड 4 है, यहां पर 2x वाले वीडियो रिकॉर्ड करने का विकल्प आपको मिलता है। कभी-कभी तो फोटो देख के ऐसा लगता है अब यार धीरे-धीरे करके ब्रांड अच्छा कैमरे वाला फोन में निकालते जा रहे हैं। जो honor 200 वाली फोटो ना, ये आपको ज्यादा चमका दे रहे हैं, थोड़ी सी वार्म लगती है, लेकिन फोटो में डिटेल की कोई भी कमी नहीं है। और जो वन प्लस का नॉर्ड 4 है, ये क्लोज टू नेचुरल वाली फोटो दे रहे हैं। डायनेमिक रेंज में किसी भी फोन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। 10 में से 7-8 फोटो दोनों ही फोनों की आपको पक्का जचने वाली है। लेकिन टेलीफोटो लेंस से जब आप यार दूर होके फोटो लेंगे ऑनर के 200 से, भाई आपको काफी बिंदास फोटो लगेगी। और मुझे ऐसा लग रहा है ऑनर ने आपको काफी कमाल का कैमरा दे दिया है। अल्ट्रा वाइड वाले सेंसर में दोनों ही फोनों ने काफी अच्छे से ध्यान दिया है। वैसे जिनको टेलीफोटो लेंस लेना है, पोर्ट्रेट यार काफी बिंदास हो, काफी शार्प हो, तो आपके पास है ऑनर का 200। अच्छा आप बताओ आपको कौन सी फोटो जच रही है। अब यार स्पीकर सुन लेते हैं।
देखिए honor 200 का स्पीकर लाउड है। अभी जो आप आवाज सुन रहे थे ये है 200% वाली। अब बारी OnePlus की। देखिए लाउड तो यार दोनों ही फोन है, काफी अच्छी वाली आवाज निकल के आ जाती है। काश डॉल्बी एटमॉस होता तो आवाज और ज्यादा नीट एंड क्लीन होती, इसकी थोड़ी सी कमी खल जाती है। अब मुद्दे की बात करते हैं, आपको कौन से फोन की तरफ जाना चाहिए। देखिए आपको लंबे समय तक सॉफ्टवेयर का अपडेट चाहिए, मेटल वाली बॉडी होनी चाहिए, प्रोसेसर तगड़ा लेना है तो आपके पास है OnePlus का Nord 4। यहां पर बड़ी वाली कोई भी दिक्कत नहीं है, काफी यार अच्छे से काम किया है OnePlus वालों ने। यदि आपको बिंदास कैमरा लेना है, कर्व वाला डिस्प्ले होना चाहिए, वो भी चारों तरफ से कर्व हो, मतलब ये क्वाड कर्व वाला डिस्प्ले है, ये तो बहुत ही कमाल की बात है। पीछे की तरफ जो डिजाइन है ये भी यार काफी सुंदर दिखता है, प्रोसेसर भी स्टेबल है, बैटरी सिलिकॉन कार्बन वाली है। तो भाई ये फोन भी काफी बिंदास है। जो बेस वेरिएंट है वो है दो सौ छप्पन जीबी का। दोनों ब्रांड के जो टारगेट ऑडियंस है वो अलग-अलग है। बस यार honor 200 में बॉक्स के अंदर चार्जर मिलता और अच्छा हो जाता। अब आप बताइए आपको क्या लगता है Honor 200 versus OnePlus Nord 4 में कौन सा फोन आपको जच रहा है? नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, यहीं से जाके बाय करिएगा। अभी भी आपके दिमाग में कोई डाउट है, कुछ भी आपको पूछना है, वो भी आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। ज्यादा यही कहूंगा, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, चमचमाते रहिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।